Hello everyone, my name is Pankaj and welcome to my YouTube channel biology with thrills. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले malaria के बारे में, जो कि हमको class12 के chapter human health and disease में दे रखा है। आज के इस लेक्चर में आपको malaria से जुड़ी हर एक छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी। उसके बाद हम साथ ही बात करेंगे इसके लाइफ साइकिल की, ये किससे होता है, कैसे होता है, ये सब बातें हम आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो malaria के बारे में सबसे पहली बात ये होती है कि malaria is caused by protozoans. ये ना बैक्टीरिया ना वायरस, ये होता है प्रोटोजोआ से। ठीक है, तो जो जो हम पढ़ेंगे उसको हम नोट करते जाएंगे ताकि आपको लंबे टाइम तक याद रह सके। ठीक है, malaria कोज्ड बाय प्रोटोजोआ। ठीक है, malaria is caused by protozoa. अब इस प्रोटोजोआ की भी बहुत सारी स्पीसीज होती है। अब जो ये malaria होता है वो कौन से प्रोटोजोआ से होता है, इसका नाम है plasmodium. ठीक है, plasmodium. ठीक है, प्रोटोजोआ से होती है। प्रोटोजोआ कौन सा? plasmodium. इस plasmodium की कई सारी स्पीसीज होती है जो कि अलग-अलग तरह के malaria कॉज करती है। तो हमारी एनसीईआरटी में तीन तरह के plasmodium के बारे में बात हुई है। कौन-कौन से? पहला plasmodiumvivex, दूसरा plasmodium malaria and third and last plasmodiumfalciparum. ये तीनों अलग-अलग तरह के malaria कॉज करते हैं। यहाँ पर इसकी खास बात क्या है कि ये जो plasmodiumfalciparum होता है ये एक मेलिग्नेंट malaria होता है, यानी कि ये malaria अदर हमारी बॉडी के अदर पार्ट्स को भी अफेक्ट करता है, यानी कि ये अलग-अलग पार्ट पर पहुंच जाता है और इस malaria की वजह से डेथ भी होती है कई सारी केसेस में। तो ये होता है मेलिग्नेंट malaria, मेलिग्नेंट malaria यानी कि reach to the other part also. ठीक है, यानी कि अलग-अलग पार्ट पे चल जाता है। अब इस malaria को पहुंचाने के लिए एक वेक्टर की ज़रूरत पड़ती है। वेक्टर यानी कि जो एक जगह से चीज़ों को दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं। जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं हमारी लाइफस्टाइल में कार एक इसका एग्जांपल हो गया। कार हमको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाती है। तो इसी केस में malaria के केस में जो femaleanophelesmosquito होता है वही malaria को हमारी बॉडी तक पहुंचाता है।
ठीक है, तो यहाँ पर एक वेक्टर हो गया femaleanophelesmosquito, femaleanophelesmosquito, ठीक है, femaleanophelesmosquito जो कि malaria का वेक्टर होता है। इसको, ये तो हो गया malaria के बारे में। अब आप एक और एक्स्ट्रा लिख लीजिए कि जो फीमेल एडिस मस्कीटो होता है ना, वो होता है डेंगू का होस्ट, डेंगू का host female for dengue, female Aedes mosquito, ताकि आपको यहीं से दोनों बातें याद रह जाए। ठीक है, femaleanophelesmosquito malaria का and for dengue female Aedes mosquito vector का काम करेगा। ये बात हो गई इसकी। चलिए अब हम बात करते हैं malaria की लाइफ साइकिल के बारे में। तो malaria की लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए उसको दो होस्ट की जरूरत पड़ती है। पहला होस्ट है human and second host mosquito खुद। तो आइए यही हम बात करते हैं malaria की लाइफ साइकिल पर। तो सबसे पहली बात ये आती है कि जब कोई मस्कीटो ह्यूमन को बाइट करेगा तो उसके अंदर plasmodium चला जाता है स्पोरोजोइट के फॉर्म में। स्पोरोइट, स्पोरोजोइट एक इन्फेक्शियस फॉर्म होती है। तो यहीं से हमारा लाइफ साइकिल का गेम शुरू होता है। किस फॉर्म में जाती है? स्पोरोजोइट। मस्कीटो ने ह्यूमन को बाइट किया तो उसके अंदर plasmodium चला गया स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में, जो कि एक इन्फेक्शियस फॉर्म होती है। अब यही स्पोरोजोइट्स ब्लड के थ्रू लीवर में जाएगा। ये गया लीवर में थ्रू ब्लड, ठीक है, ये समझ आओगे ना आप। तो ये स्पोरोजोइट से ब्लड के थ्रू लीवर में गया, ये लीवर में जाके असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा और लीवर सेल्स को बर्स्ट करेगा, यानी कि उनको फोड़ देगा। ठीक है, यहाँ पे हो गया असेक्सुअल रिप्रोडक्शन।
जिससे कि लीवर सेल्स बर्स्ट हो जाएंगी। अब यहाँ लीवर के बाद ये स्पोरोजोइट आरबीसी में जाएगा, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स। आरबीसी में भी ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, जिससे कि आरबीसी बर्स्ट हो जाएगी और तब एक टॉक्सिक सब्सटेंस निकलेगा कॉल्ड हीमोजोइन, जो कि malaria में तीन चार दिन का जो बुखार आता है बीच बीच में, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हीमोजोइन। आपके सारे क्वेश्चन इससे बन जाएंगे, आप देख लीजिएगा। तो यहाँ से ये इसको यहाँ भी एक असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक है। यहाँ से निकलेगा हीमोजोइन, टॉक्सिक सब्सटेंस, जो कि तीन चार दिन में होती रहती है ना fever malaria के टाइम पे, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हीमोजोइन, ठीक है। अब यहाँ पे आरबीसी का काम यहाँ तक था, उसके बाद आरबीसी में ही एक सेक्सुअल स्टेज डेवलप हो जाएगी जिसका नाम है gametocyte. Gametocyte develops in RBC, ठीक है, ये भी आरबीसी में हुई। क्वेश्चन ऐसा आएगा कि गेमेटोसाइट कहाँ डेवलप हुई, तो आपको आरबीसी सीधे सीधे सा लग जाएगा, ठीक है, डेवलप्स इन आरबीसी। अब यहाँ का गेम, हमारी ह्यूमन बॉडी का गेम यहाँ तक था। पहले तो हमको मस्किटो ने बाइट किया इस प्रोजेक्ट के फॉर्म में, वो ब्लड के थ्रू लीवर में गया, वहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, लीवर सेल्स बर्स्ट हुई। उसके बाद ये ब्लड के थ्रू आरबीसी में गया, आरबीसी को बर्स्ट किया, वहाँ भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ। आरबीसी के बर्स्ट होने से एक टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज हुआ हीमोजोइन, जो कि malaria के बीच में तीन चार दिन का fever होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। फिर आरबीसी में ही एक सेक्सुअल स्टेज डेवलप हो गई जिसका नाम है गेमेटोसाइट, ठीक है। अब, अब कोई मस्किटो इस ह्यूमन को बाइट करेगा जिसके अंदर ये सेक्सुअल स्टेज गेमेटोसाइट डेवलप हुई, तो बाइट करने से जो मस्किटो के अंदर ब्लड के थ्रू ये गेमेटोसाइट पहुंच जाएंगे। मस्किटो ने बाइट किया तो ब्लड के थ्रू गेमेटोसाइट उस मस्किटो के अंदर पहुंच जाएंगे जिसको, जिसने बाइट किया, ठीक है।
बाइट करने के बाद ये गेमेटोसाइट मस्कीटो के गट में जाएंगे। कहाँ जाएंगे? गट, ठीक है। गेमेटोसाइट जाएंगे मस्कीटो के गट में। अब वहाँ पे गट में इस गेमेटोसाइट का डेवलप होने के बाद ये पहुंच जाएंगे मस्कीटो की सेलेवरी ग्लैंड में। ये गट में थे गेमेटोसाइट, इन गेमेटोसाइट का डेवलप हुआ मस्कीटो के गट में, ठीक है। अब डेवलप होने के बाद ये गट से बाहर आएंगे इसकी सेलेवरी ग्लैंड में। फॉर डेवलपमेंट लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। गेमेटोसाइट का डेवलपमेंट हो रहा है गट में, गट से फिर इसका डेवलपमेंट होने के बाद ही चल जाएंगे इसकी सेलेवरी ग्लैंड में। अब फिर कोई मस्कीटो ह्यूमन को बाइट, अब यही मस्कीटो ह्यूमन को बाइट करेगा तो इसकी सलेवरी ग्लैंड से निकल के malaria पहुंच जाएगा उसके ब्लड में, इंसान के ब्लड में। तो ये थी लाइफ साइकिल malaria की। एक बार एक्सप्लेन करना पड़ेगा क्या? ठीक है, देख लीजिए। पहले किसी ह्यूमन को मस्कीटो ने बाइट किया, ठीक है, तो उसमें plasmodium स्पोरोजोइट के थ्रू पहुंच जाएगा, ठीक है, स्पोरोजोइट्स के थ्रू पहुंचेगा, एक इन्फेक्शियस फॉर्म होती है plasmodium, ठीक है। तो ब्लड के थ्रू वो स्पोरोजोइट जाएगा लीवर में, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, लीवर सेल बर्स्ट होगी, फिर वहीं ब्लड के थ्रू आरबीसी में जाएगा, आरबीसी को बर्स्ट करेगा, जिससे हीमोजोइन रिलीज होगा, एक टॉक्सिक सब्सटेंस जो कि fever के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। हीमोजोइन ये भी आरबीसी हुआ, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, उसके बाद एक सेक्सुअल स्टेज डेवलप होती है वो भी आरबीसी में, जिसका नाम है गेमेटोसाइट। याद रखिएगा गेमेटोसाइट, एमसीक्यूज बन सकते हैं, ठीक है। उसी के बाद ये डेवलप हो गया, उसके बाद इस ह्यूमन को किसी मस्कीटो ने बाइट किया तो ये गेमेटोसाइट उसके गट में पहुंच जाएंगे डेवलपमेंट के लिए। अब गट में गेमेटोसाइट का डेवलपमेंट होगा, डेवलपमेंट पूरा होने के बाद ये गट से बाहर आके सेलिवरी ग्लैंड में पहुंच जाएंगे। अब यही सेलिवरी ग्लैंड में आने के बाद अगर यही मस्कीटो किसी ह्यूमन को बाइट करेगा तो फिर वो स्पोरोजोइट के फॉर्म में फिर जाएगा, फिर फिर यही लाइफ साइकिल चलती रहेगी। तो ये बात थी malaria की लाइफ साइकिल पे। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। पढ़ाई करते रहिए। All the best, thank you.